हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों के लिए कैप्चा टाइपिंग वेबसाइट लेकर आया हूं, जहां पे आपको सिर्फ कैप्चा टाइपिंग करके अर्निंग करनी है। अगर आपको भी पार्ट टाइम जॉब करने की रिक्वायरमेंट है, ऑनलाइन अर्निंग करने की रिक्वायरमेंट है, अगर आप एक स्टूडेंट हो, हाउस वाइफ हो, तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें अगर आप भी कैप्चा टाइपिंग करके अर्निंग करना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कौन सी वेबसाइट है और किस तरीके से यहाँ पे हमें कैप्चा टाइपिंग करके अर्निंग करनी है, किस तरीके से हमें यहाँ पे पेमेंट को लेना है, सब कुछ जानेंगे डिटेल में, तो वीडियो में बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज आप ये काम अपने mobile phone से भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको पीसी पे करके दिखा रहा हूँ। आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होगा। वहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना होगा। इसके बाद आपको सर्च करना है mobile home work dot com. Screen पे आपको जो वेबसाइट दिख रही है आपको उसी वेबसाइट को ओपन करना है। जैसे ही आप वेबसाइट को ओपन करोगे कुछ इस प्रकार सा इंटरफेस आपको दिखेगा। तो आपको यहाँ पे थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे captcha entry job वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से आपको कैप्चा टाइपिंग करना होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो थ्री टाइप से आप कैप्चा टाइपिंग कर सकते हो। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपको कैप्चा टाइपिंग करके अर्निंग करनी है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको ज्वाइन नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको इस वेबसाइट पे रजिस्टर कर लेना होगा। रजिस्टर करने के लिए आपको यहाँ पे अपना नेम डाल देना है। इसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड को चूज़ कर लेना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद यहाँ पे क्रिएट फ्री अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस जैसे ही आप रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे कुछ इस प्रकार सा डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आपको रुपीस में दिख रहा है ट्वेंटी फाइव रुपये आपके यहाँ पे वॉलेट में है। इसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ आपको यहाँ पे कैप्चा टाइपिंग कैसे करना है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको यहाँ पे विड्रॉल को कैसे लेना है। तो कैप्चा टाइपिंग करने के लिए आपको यहाँ पे कैप्चा एंट्री वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपका यहाँ पे कैप्चा लोडिंग हो रहा है तो आपको यहाँ पे वेट कर लेना होगा कुछ सेकंड के लिए। तो यहाँ पे गाइज कुछ नंबर दिख रहा है तो आपको उस नंबर के यहाँ पे टाइप करना होगा। तो यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका कैप्चा फिर से यहाँ पे लोडिंग होगा तो आपको यहाँ पे फिर से नंबर को डालना है। इसके बाद आपको यहाँ पे वेट करना होगा। यहाँ पे जैसे ही ऑप्शन आता है तो आपको यहाँ पे कैप्चा को फिल कर लेना होगा। इस तरीके से आपको यहाँ पे कैप्चा टाइपिंग करना है। यहाँ पे आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो गाइज आप यहाँ पे स्टार्ट वर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो कैप्चा एंट्री वाले यहाँ पे फ्री प्लान लिखा है। यहाँ पे अर्निंग आपको पर एक हज़ार एंट्री पर चालीस रुपया होने वाला है। और एक बात मैं आपको यहाँ पे और बता देता हूँ, इस वेबसाइट पे आपको एक भी रुपया देने की ज़रूरत नहीं है। अगर वेबसाइट वाला बोलता है या कोई भी कहता है तो आपको यहाँ पे कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, बिल्कुल ही फ्री में काम करना है यहाँ पे और आपको अर्निंग करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक हज़ार एंट्री पे आपको फोर्टीन रुपीज़ आपको मिलने वाला है। यहाँ पे आपको होम पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको फॉर्म फिलिंग जॉब भी मिल जाता है, page typing job, data entry job. तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे बहुत सारे और जॉब मिल जाते हैं जहाँ से आप इन सभी जॉब को कर सकते हो। इसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पे पेमेंट को कैसे लेना है। तो आपको यहाँ पे गेट पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट को डिटेल्स यहाँ पे सबमिट करना होगा। यहाँ पे अपडेट पे आपको क्लिक करके अपना जो बैंक अकाउंट का डिटेल भी आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हो। जब आपका अर्निंग हो जाता है तब आपको यहाँ पे सबमिट करके यहाँ पे आपको विड्रॉल को ले लेना है। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि मिनिमम विड्रॉल कितना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मिनिमम पे आउट आप यहाँ पे देख सकते हो कैप्चा एंट्री पाँच सौ रुपये आपका मिनिमम रहना चाहिए, डाटा एंट्री जॉब के लिए इतना रहना चाहिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितना है मिनिमम आपका विड्रॉल कितना होने वाला है। तो इस तरीके से आप इस वेबसाइट पे वर्क करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। तो आई होप आज की ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में।